Hello everyone. Today we will discuss about Newton first law of motion. So Newton ने अपनी फ़र्स्ट लॉ में क्या कहा? न्यूटन ने यह कहा कि अगर किसी एक ऑब्जेक्ट के ऊपर बहुत सारे फोर्स एक्ट कर रहे हैं और वो सारे फोर्सेस की अगर हम रिजल्टेंट निकालें वो ज़ीरो आ रहा है। Let us assume कि एक बॉडी है जिसके ऊपर बहुत ही सारे फोर्स एक्ट कर रहे हैं और वो सारे फोर्सेस की अगर हम वेक्टर एडिशन करते हैं और वो ज़ीरो आ जा रहा है तो उसका नेट एक्सेलरेशन भी ज़ीरो ही आएगा, क्योंकि हमको ये पता है F is equal to M A होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। अगर फोर्स ज़ीरो है तो एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा। तो न्यूटन ने ये कहा कि अगर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर नेट फोर्स ज़ीरो है तो उसका नेट एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा, और अगर नेट एक्सेलरेशन ज़ीरो है तो उसकी स्टेट में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा, और स्टेट में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा इसका मतलब क्या होता है कि अगर ऑब्जेक्ट जो है रेस्ट में है अगर, तो वो रेस्ट में ही रहेगा, और अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगा विथ कांस्टेंट वेलोसिटी। देखो एक्सेलरेशन ज़ीरो कब होता है? अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो उसका वेलोसिटी में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है तो तब भी हम बोल सकते हैं कि एक्सेलरेशन ज़ीरो है। और कब बोल सकते हैं एक्सेलरेशन ज़ीरो होगा? जब ऑब्जेक्ट एक कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा होगा। अगर एक ऑब्जेक्ट है जो कि कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है तो उसका वेलोसिटी में कोई चेंजेस तो नहीं हो रहा होगा। So if there is no change in velocity, then I can obviously say the acceleration is zero, because acceleration is the change in velocity with respect to time. अगर there is, अगर कोई चेंज ही नहीं हो रहा है वेलोसिटी में तो हम बोल सकते हैं कि एक्सेलरेशन ज़ीरो है। तो दो केसेस में एक्सेलरेशन ज़ीरो होता है। एक तो है अगर ऑब्जेक्ट स्टेशनरी है तब बोल सकते हैं एक्सेलरेशन ज़ीरो है, और एक दूसरा केस किसमें बोल सकते हैं एक्सेलरेशन ज़ीरो, अगर ऑब्जेक्ट कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा होगा। सो न्यूटन ने यह कहा कि अगर नेट फोर्स किसी ऑब्जेक्ट पे ज़ीरो आ रहा है तो उसका नेट एक्सेलरेशन भी ज़ीरो होगा, और अगर नेट एक्सेलरेशन ज़ीरो है तो इसका मतलब ये है कि अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगा, और अगर मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगा विथ कांस्टेंट वेलोसिटी। किताब में इसका जो डेफिनेशन है वो ये है कि an object remain in a state of rest और of uniform motion in a straight line unless compelled to change that state by an applied force. इसका मतलब ये हुआ कि जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड नहीं हुआ है तब तक ऑब्जेक्ट अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगा, और अगर मोशन में है तो वो मोशन में ही रहेगा। जब तक कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड नहीं हुआ है इसका मतलब क्या है, एक्सटर्नल फोर्स का रिजल्टेंट ज़ीरो है।
कोई भी एक्सटर्नल फोर्स अप्लाइड नहीं हुआ है, इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि there is no external force और the net force applied on the body is zero. तो अगर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर जो नेट फोर्स है वो अगर जीरो आ रहा है तो हम ये भी बोल सकते हैं कि ऑब्जेक्ट के ऊपर कोई भी फोर्स अप्लाइड नहीं है। तो जब तक ऑब्जेक्ट के ऊपर किसी भी फोर्स एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, मतलब अप्लाइड नहीं है, तब तक अगर ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहेगा और अगर मोशन में है तो मोशन में रहेगा। यही है हमारा Newton first law of motion. तो अब चलो जानते हैं कि इनर्शिया क्या होता है। All object resist a change in their state of motion. देखो, कोई भी एक ऑब्जेक्ट है और तुम आके उस ऑब्जेक्ट का स्टेट को चेंज करने को चाहो तो वो ऑब्जेक्ट जो है वो उसको रेजिस्ट करेगा। ऐसा नहीं कि वो सपोर्ट करेगा। कोई भी आता है और बोलता है कि तुम रेस्ट में हो और चलो अभी मोशन में आ जाओ, तो वो ऑब्जेक्ट हाँ नहीं कहेगा, वो उसको मना करेगा, मतलब उसको रेजिस्ट करेगा। और अगर ऑब्जेक्ट जो है अगर मोशन में है और तुम चाहते हो कि अभी तुम रेस्ट में आ जाओ, तो ऑब्जेक्ट उसको भी रेजिस्ट करेगा। तो ये जो टेंडेंसी है ऑब्जेक्ट का कि वो जो भी स्टेट में है वही स्टेट में रहेगा, और अगर कोई आके उसको उसका स्टेट चेंज करने के लिए कहे तो वो उसको रजिस्ट करेगा। यही टेंडेंसी को बोलते हैं इनर्शिया। तो inertia is basically the tendency of an object to resist any change in the state of motion. इसीलिए Newton first law को हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहते हैं। तो Newton first law भी तो यही बोलता है कि जब तक ऑब्जेक्ट के ऊपर नेट फोर्स जीरो है तो वो रेस्ट में जो ऑब्जेक्ट होगा वो रेस्ट में ही रहेगा, इसका मतलब वो रेजिस्ट करेगा। अगर कोई आके उसको चेंज करना चाहे, उसका स्टेट को चेंज करने को चाहे, तो वो उसको मतलब क्या करेगा, रेजिस्ट करेगा। तो Newton first law में ही हमको ये पता चल रहा है कि रेस्ट में जो है वो रेस्ट में रहना चाहता है और जो मोशन में है वो मोशन में ही रहना चाहता है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि वो अपने स्टेट को चेंज करना नहीं चाहते हैं। अगर नेट फोर्स ऑब्जेक्ट के ऊपर जीरो है तो वो अपना स्टेट चेंज करना नहीं चाहते हैं। तो अगर कोई आके उस स्टेट को चेंज करना चाहे तो वो ऑब्वियस सी बात है वो उसको अपोज करेंगे, और यही जो अपोज करने की टेंडेंसी है इसी को हम इनर्शिया कहते हैं। And that's why the first law of motion को हम लॉ ऑफ इनर्शिया भी कह, कहते हैं। अभी इसी फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन को हम फील करेंगे, कुछ ऐसे एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें कि जो सिचुएशन क्रिएट होगा उस सिचुएशन को हम समझ सकते हैं by applying first law of motion. Consider करते हैं कि एक स्टेशनरी सा बस है जिसके अंदर एक पैसेंजर खड़ा है। तो जैसे ही वो बस स्टार्ट करेगा मूव करने को, सडनली एज्यूम करते हैं कि बस जो है वो मूवमेंट करना स्टार्ट किया, तो जो पैसेंजर खड़ा रहता है बस में वो थोड़ा बैकवर्ड फॉल कर जाता है, मतलब थोड़ा पीछे मूव कर जाता है। तो वो पीछे क्यों मूव करता है?
वो पीछे इसलिए मूव करता है कि जब वो खड़ा था और बस भी स्टेशनरी पोजीशन में था तो उसका जो lower portion of the body था वो तो बस के कांटेक्ट में था, तो इसलिए जब वो बस मोशन में आया उसका लोअर पोर्शन भी मोशन में चला आया। लेकिन जो उस पर्सन का अपर पार्ट था या तो अपर बॉडी था वो कौन से स्टेट में था, वो तो रेस्ट स्टेट में था, तो वो उसको अभी अपोज करेगा बाय मूविंग बैकवर्ड। सो वो जो ऑब्जेक्ट है वो उसको अपोज करेगा क्योंकि वो उसका जो स्टेट था वो रेस्ट स्टेट था, वो इनर्शिया ऑफ रेस्ट में था। जैसे ही बस मूव करेगा वो उसको अपोज करेगा बाय मूविंग बैकवर्ड। अभी अगर वो फॉरवर्ड जाता तो वो उसने तो सपोर्ट कर, कर देता ना, तो इसलिए वो आगे नहीं जाएगा, क्योंकि अगर वो आगे जा रहा है इसका मतलब ये हो रहा है कि वो उसने सपोर्ट किया, बस भी आगे जाना चाहता है और वो भी उसका अपर बॉडी भी आगे जाना चाहता है। तो अगर उसका अपर बॉडी आगे ही चला जाए तो इसका मतलब ये हुआ उसने सपोर्ट कर दिया, अपोज नहीं किया। लेकिन हमको ये पता है कि इनर्शिया एक ऐसी टेंडेंसी है कि ऑब्जेक्ट अपोज करेगी कोई भी अगर आके उसकी स्टेट को चेंज करने को चाहे। तो ये अपोज कैसे कर सकता है, आगे जाने से तो वो सपोर्ट कर रहा है, तो बैकवर्ड जाएगा तभी जाके वो अपोज करेगा, इसलिए ऑब्जेक्ट क्या करता है, बैकवर्ड मूव कर जाता है। वैसे ही एक दूसरा एग्जाम्पल सोचते हैं। ऐसे सोचो कि एक पैसेंजर है जो कि बस के अंदर खड़ा है और बस मूविंग कंडीशन में है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उसकी जो अपर पार्ट है वो भी मोशन में था। तो सडनली क्या हुआ ना, जो ड्राइवर था उसने ब्रेक लगा दिया। तो इस केस में क्या होता है, उसका जो अपर बॉडी होता है वो फॉरवर्ड मूव कर जाता है। फॉरवर्ड क्यों मूव करता है, क्योंकि जब ड्राइवर ने ब्रेक लगाया तो बस स्टॉप कर गई, उसकी जो पैर थी, मतलब जो लोअर पोर्शन था ऑब्जेक्ट का या तो पर्सन का जो लोअर पोर्शन था वो भी स्टॉप कर गया, मतलब वो भी स्टेशनरी स्टेट में चला आया। लेकिन जो upper part of the body था वो किस स्टेट में था, वो तो मोशन में था। तो इसका मतलब ये है कि वो जिस स्टेट में है वही स्टेट में ही रहना चाहेगा, मतलब वो मोशन में था तो अभी भी वो मोशन में ही रहना चाहेगा। तो वो कैसे पॉसिबल होगा अगर वो आगे ही मूव करेगा, मतलब अगर वो फॉरवर्ड मूव करेगा तभी जाके वो उसको अपोज करेगा। ठीक है, तो ऐसे ये एक एग्जाम्पल हो गया। तो अगर first law, Newton first law of motion पे क्वेश्चन आता है तो हमको बस इतना ही लिखना है, दो एग्जाम्पल देना है और फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन का जो स्टेटमेंट है उसको दे देना है और first law of motion is also called as laws of inertia, ये वाला स्टेटमेंट देना है। Thank you. I think I have explained you the first law of motion in a clear way.